नमस्कार दोस्तों स्वागात आपका मेरे चैनल में दोस्तों इस वीडियो में मैं फुल डीटल रिव्यू करूँगा इसकिन शाइन क्रीम का 90% लोग इसकिन शाइन क्रीम को अपने चेहरे के दाग धबे मिटाने के लिए या फिर अपने चेहरे को गोरा बनाने के लिए यूज करते हैं जो की बिल्कुल ही गलत है इस वीडियो में मैं आप दोस्तों बताऊँगा इसकिन शाइन क्रीम के सही यूज के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस skin problem में skin shine cream यूज की जाती है कितने समय तक इसे यूज करना चाहिए और क्या-क्या नुकसान यह आपके चेहरे को पहुचा सकती है तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो शुरू करना से पहले यदि आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर ले सबसे पहले हम बात करते हैं skin shine cream के components के बारे में यानि कि किन-किन medicinal drugs को मिला कर skin shine cream बना जाती है तो skin shine cream में हाइड्रोपिनिं 2%, मोमेटासोन 0.1% और ट्रेटिनोईन 0.025% यहां तीन ड्रग देखने को मिलते हैं जो कि आपकी skin को कई तरह के फाइदे पहुँचा सकते हैं और इसी के साचात में यह आपकी skin को नुकसान भी पहुँचाते हैं वीडियो के एंड में हम बात करेंगे कि skin shine cream आपकी skin को क्या क्या नुकसान और क्या क्या फाइदे पहुचाती है अभी हम जान लेते हैं कि skin shine cream का main use क्या होता है यानि कि किस skin problem के लिए यह cream यूज की जाती है तो अगर हम बात करें skin shine cream के main use के बारे में तो यह मेलाजमा नामक एक skin problem के लिए यूज की जाती है या लगाई जाती है मेलाजमा एक common skin problem है जिससे कि आपके चेहरे पर कुछ इस तरह के dark patches या फिर काले धब्बे दिखाई देने लगते हैं जिसके कारण से आपका चेहरा काफी काला पड़ जाता है और काफी खराब दिखाई देता है मेलाजमा एक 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 कंडिशन है जो कि पूरुशों के मुकाबले महिलाओं में ज्यादा तर देखी जाती है मेलाजमा में स्किन शाइन क्रीम इसलिए यूज़ के जाती है क्योंकि स्किन शाइन क्रीम मेलाजमा के कारण होने वाले dark patches यानि की धब्बो को कम करती है और इसी के साथ में हम मेलाजमा के दोरान होने वाले problems जैसे redness, खुजली और दर्द आदी से भी आपको रहाद देती है अब हम बात करते हैं कि स्किन शाइन क्रीम केसे काम करती है How is skin shine cream works? Skin shine cream तीन medicines का combination होती है Hydroquinone, Mometason और Tretinoin जो की मेलाजमा को treat करते है सबसे पहले Hydroquinone जो होता है यह एक skin lightening medicine होती है यह आपके चेहरे या skin में से melanin pigment को कम करती है जिसके कारण की आपका चेहरा काला पड़ता है और इसी के साथ साथ में आपके चेहरे पर से peaches या धब्बब को भी हटाता है Mometason जो होता है यह एक steroid होता है यह ऐसे chemical messengers के production को ब्लोक करता है जिसकी वज़ा से आपकी skin पर redness, खुजली, सूजन या फिर redness जैसी problems हो सकती है Tretinoin जो होता है यह vitamin A का एक foam होता है जो कि आपकी skin को फिर से renewed यानि की natural या फिर पहले जैसी होने में मदद करता है अब हम बात करते हैं how to use skin shine cream यानि की skin shine cream को के से use करें तो सबसे पहले आपको affected area को अच्छे से धो लेना है और उसके बाद एक towel से उसे सुखा देना है अब आपको affected area पर cream लगाना है cream लगाने के बाद आपको हमेशा अपने हाथों को साबून से धोना चाहिए और cream आपको prescribe किये गए time तक ही लगाना चाहिए इसे आपको extra या फिर लगे समय तक नहीं लगाना चाहिए तो अब हम बात करते हैं कि skin shine cream आपको क्या-क्या side effects दे सकती है तो यदि आप लोग skin shine cream को prescribe किये गए अनुसार सही तरह से लगाते हैं तो यह आपको कोई भी side effects नहीं देती है लेकिन यदि आप इसे extra time या फिर लबे समय तक लगाते हैं तो यह आपको कुछ side effects दे सकती है जैसे खुजली, जलन, redness अब हम बात करते हैं कि skin shine cream आपके चेहरे को क्यों और के से नुक्सान पहुचाती है तो यदि आप लोग skin shine cream को prescribe किये गए डोस से ज़्यादा time या फिर लंबे समय तक लगाते हैं तो यह आपके चेहरे की skin को पतला बना सकती है या फिर आपके चेहरे की skin को लाल भी कर सकती है तो दोस्तों इसी के साथ हमारी वीडियो समापत होती है अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो चेनल को like, share and subscribe करना न भूले बीलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिन, जै भारत